दोस्तों, हमारे सनातन धर्म में पूजा पाठ और मांगलिक कार्य में बहुत सी अलग अलग प्रकार के सामग्री और फलों का इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, इनमें से एक है नारियल। हिंदू धर्म में नारियल को पवित्र और बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। वीडियो को आपको ध्यान से सुनना है, ध्यान से देखना है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि देवी देवताओं को नारियल अर्पित करने से व्यक्ति की सभी कष्ट का नाश होता है। इसलिए हम कोई भी पूजा पाठ करें, मांगलिक कार्य करें, उसमें नारियल का प्रयोग जरूर करते हैं। नारियल को हमारे हिंदू धर्म में श्रीफल बोला जाता है। श्री अर्थात लक्ष्मी मैया जी का फल। ऐसा माना जाता है सभी तरह के नारियल में एकाक्षी नारियल सबसे उत्तम और सबसे खास माना जाता है, सबसे दुर्लभ माना जाता है। तो इस वीडियो को एक बार बस आपको शुरू से लेकर के आखिरी तक ही पूरा जरूर देखना है। आज मैं आप लोगों को एक एकाक्षी नारियल संबंधी संपूर्ण जानकारी बताऊंगा, जो जानकारी आपके जीवन को, आपकी तकदीर को चमका देगा, आपके जीवन को बदल करके रख देगा। दोस्तों, एकाक्षी नारियल को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। माना जाता है कि यह नारियल जिसके पास में होता है उसे जीवन में कभी भी आर्थिक दिक्कत नहीं होती। जिसके घर में मंत्र सिद्ध प्राण प्रतिष्ठित युक्त जो एकाक्षी नारियल होते हैं उसके घर में स्थायी रूप से अटूट लक्ष्मी का वास होता है, अटूट संपत्ति का वास होता है। ऐसा भी कहा जाता है दिवाली के अवसर पर जो व्यक्ति मां लक्ष्मी जी के मूर्ति के सामने में एकाक्षी नारियल रख करके उसकी पूजा करता है, उसे जीवन में जितने भी सुख समृद्धि चाहिए सब चीज प्राप्त होता है। उसके घर में कुबेर का खजाना हमेशा भरा रहता है। तो आइए श्री फल का स्वरूप जाने वाले जो एकाक्षी नारियल हैं इसके बारे में कुछ उपाय बता दूं, कुछ लाभ बता दूं, जो लाभ आपको जीवन में काफी आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले कुछ विशेष जानकारी बताना चाहूंगा। दोस्तों, हमारे चैनल एक यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि आप सभी दर्शकों का परिवार है। मैं चाहता हूं आपको जो समस्या है कमेंट बॉक्स में बिल्कुल ही पूछें। ऑनलाइन आने पर हमारे द्वारा या हमारे टीम के द्वारा बिल्कुल ही आपकी मदद की जाएगी। हमारा एक ही मकसद है लोगों का ज्यादा से ज्यादा भला करना। दोस्तों, हम इस इस, इस यूट्यूब चैनल से कमाए गए अधिकतर पैसे भी गरीब एवं असहाय लोगों की सेवा में भी समर्पित कर देते हैं। तो कुछ विशेष जानकारी बताना चाहूंगा नारियल के बारे में। हिंदू धर्म के अनुसार नारियल में भगवान ब्रह्मा, भगवान विष्णु तथा भगवान शंकर, ये तीनों देवताओं का वास माना जाता है। नारियल में जो आप तीन नेत्र देखते हैं उन्हें भगवान शिव के त्रिनेत्र माने जाते हैं। नारियल में जो तीन त्रिनेत्र देखते हैं इसे ब्रह्मा, विष्णु और महेश इनका प्रतीक माना जाता है। धार्मिक अनुष्ठान और पूजन पाठ में नारियल का इस्तेमाल करना बेहद आवश्यक होता है। दोस्तों, इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि नारियल के पानी, अगर नारियल तोड़ते हैं, नारियल के पानी निकल जाए तो इसके छिड़काव घर में करने से नकारात्मक शक्तियां नष्ट होती हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को एकाक्षी नारियल के बहुत ही ज्यादा दिव्य एवं चमत्कारिक लाभ बता रहा हूं, जो प्रत्येक मनुष्य को अपने घर में एकाक्षी नारियल ज़रूर रखना चाहिए और जो लाभ आपको काफ़ी प्रगति कराएँगे और आपके घर में धन, दौलत, सुख, समृद्धि सबको बढ़ाने का काम करेंगे। वीडियो को आधे बीच में छोड़ करके नहीं जाना है। अधूरे ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होते हैं और कोई भी जानकारी व्यर्थ नहीं होती। अभी नहीं तो वह जानकारी बाद में चल करके काम ज़रूर आता है। मैं हर दिन बोलता हूँ, मेरे वीडियो में व्यूज़ आए या ना आए, लेकिन मेरे वीडियो को देख करके आप में से किसी एक भी व्यक्ति का भला होता है तो मुझे भी अच्छा लगता है, मुझे भी पुण्य की प्राप्ति होता है। तो दोस्तों, एकाक्षी नारियल उस नारियल को कहते हैं जिसमें तीन की जगह सिर्फ़ एक आँख दिखाई देता है। इस नारियल का हिंदू धर्म में विशेष महत्व स्थान होता है। इस नारियल को माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के स्वरूप माने जाते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि जिस किसी के घर में एकाक्षी नारियल होता है, उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं होता। हिंदू धर्म शास्त्र के अनुसार अगर माने तो देवी देवताओं को एकाक्षी नारियल अर्पित करने से, जो भी देवी देवता के घर में पूजन कर रहे हैं, अगर उनको एकाक्षी नारियल अर्पित करते हैं तो इससे घर में सुख, संपत्ति और ऐश्वर्य की प्राप्ति होता है। व्यक्ति को व्यवसायिक क्षेत्रों में सफलता मिलती है। माना जाता है कि दिवाली में माता लक्ष्मी जी की मूर्ति के सामने में एकाक्षी नारियल रख करके पूजा करने से जीवन में सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। यदि आपके घर में एकाक्षी नारियल रखा हुआ है तो ऐसे में अगर आपके खराब ग्रह की जो दशा चल रही है, वह भी दूर होती है। दोस्तों, घर में एकाक्षी नारियल रखने से घर का वास्तु दोष ठीक होता है। यदि किसी विशेष कार्य के लिए आप घर से बाहर जा रहे हैं तो एकाक्षी नारियल पर रोली, चंदन, केसर मिलाकर के तिलक लगा करके जाए, कार्य को बोले तो उस कार्य में 101 परसेंट सफलता ज़रूर मिलती है। जिस घर में पूजित एकाक्षी नारियल होता है, अभिमंत्रित मंत्रों से जो पूजित एकाक्षी नारियल होता है, उस घर के सदस्यों पर किसी भी प्रकार का तंत्र, मंत्र, टोने टोटके इत्यादि का प्रभाव नहीं पड़ता। यदि किसी स्त्री या पुरुष पर भूत प्रेत का साया होता है तो 15 मिनट के लिए अगर उसके गोद में एकाक्षी नारियल डाल दें और पुनः जिस स्थान से एकाक्षी नारियल निकाले उस स्थान पर रख दें तो सभी प्रकार के भूत प्रेत इत्यादि बाधाओं से भी मुक्ति मिलता है। दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है कि एकाक्षी नारियल पर चंदन, केसर, रोली इनका तिलक लगा करके अगर आप इंटरव्यू के लिए जाएँ तो इस, उस इंटरव्यू में आपको 101 परसेंट सफलता ज़रूर मिलती है। अगर देखा जाए धार्मिक दृष्टि से, तंत्र के दृष्टि से, तभी एकाक्षी एकाक्षी नारियल हमारे लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो रही है। यदि कोर्ट कचहरी से जुड़े मुकदमा में विजय प्राप्त करनी है तो रविवार के दिन विरोधी का नाम लेकर के लाल कनेर का फूल एकाक्षी नारियल में आपको रखना है। और जिस दिन आपको न्यायालय जाना है, उस दिन वह फूल अपने साथ में आपको अपने पैकेट में रख करके जाना है। बिल्कुल ही दोस्तों, सारी स्थिति, जितने भी सारे स्थिति वहाँ पे बनेंगे, वो सब आपके अनुकूल ही रहेंगे, आपकी ही बात मानेंगे, आपको विजय की प्राप्ति होगा। प्राण प्रतिष्ठित एवं सिद्ध एकाक्षी नारियल से बंधन से मुक्ति, व्यवसायिक उन्नति, वशीकरण, परीक्षा में सफलता, मुकदमे में विजय और इच्छा इत्यादि की पूर्ति होता है। आप चाहे तो हमारा स्टोर प्राचीन ज्ञान स्टोर से एकाक्षी नारियल खरीद सकते हैं, जो कि हमने मंत्रों से अभिमंत्रित करके रखे हैं। दोस्तों, एकाक्षी नारियल को दाम्पत्य सुख प्रदान करने वाला कहे गए हैं। कैसे?
तो ऐसा माना जाता है जिस घर में मंत्रों द्वारा पूजित एवं सिद्ध किया हुआ एकाक्षी नारियल होता है, उस घर में खुशियों का वास बना रहता है। एकाक्षी नारियल के शुभ प्रभाव से पति पत्नी के बीच में प्रेम और सामंजस्य हमेशा बना रहता है, जो मनमुटाव होता है वह दूर हो जाते हैं। यह भी कहा जाता है कि घर में एकाक्षी नारियल को रखने से नवग्रह से जुड़ी पीड़ा का असर समाप्त हो जाता है। आपके घर के सदस्य किसी को नवग्रह में से किसी भी एक ग्रह की पीड़ा चल रही है और अगर उस एकाक्षी नारियल को देख ले, घर में स्थापित है, उनकी पूजा कर ले, तो नवग्रह की पीड़ा समाप्त हो जाते हैं। कोई भी ग्रह की दशा चल रही है वह दशा दूर हो जाते हैं। तो किस प्रकार से हम एकाक्षी नारियल को सिद्ध करें, मैं एक मंत्र बता रहा हूँ। इस मंत्र को पढ़ने से एकाक्षी नारियल सिद्ध होते हैं और मंत्र की संख्या ग्यारह हजार बार जप करना होता है। तो सर्वप्रथम तो आपको एक लाल कपड़े लेना है। लाल कपड़े में एकाक्षी नारियल को एक बाजोट ले लीजिए लकड़ी का, उसमें एक लाल वस्त्र बिछा दीजिए और एकाक्षी नारियल को रख दीजिए और ग्यारह हजार बार इस मंत्र को एकाक्षी नारियल को देखते हुए घी का दीपक जलाना है और जपना है, एकाक्षी नारियल सिद्ध हो जाते हैं। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम एम महालक्ष्मी स्वरूपाय एकाक्षी नारी केलाय सर्वसिद्धि कुरु कुरु स्वाहा। एक बार और ध्यान से सुन लीजिए। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम एम एकाक्षी स्वरूपाय एकाक्षी नारी केलाय सर्वसिद्धिम कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र को जपने से एकाक्षी नारियल सिद्ध होता है, लेकिन जप की संख्या ग्यारह हजार बार है। आप चाहे तो पूर्णिमा, एकादशी या फिर किसी भी शुभ मुहूर्त में आप इस मंत्रों को जाप करके एकाक्षी नारियल को सिद्ध कर सकते हैं। शुक्रवार के दिन भी आप जाप करके सिद्ध कर सकते हैं। अब वीडियो समाप्त करने से पहले इतना बताना चाहूंगा कि एकाक्षी नारियल की पहचान कैसे करें कि यह ओरिजिनल एकाक्षी नारियल है या फिर यह डुप्लीकेट है, क्योंकि मार्केट में मिलावटी एकाक्षी नारियल बहुत ही बिकते हैं। आप हमसे द्वारा, आप हमारे द्वारा प्राप्त करेंगे एकाक्षी नारियल शुद्ध होंगे, हंड्रेड परसेंट हम सही सामग्री देते हैं और मंत्रों से सिद्ध किए हुए देते हैं। तो एकाक्षी नारियल की कुछ पहचान बता दूं ताकि आपको खरीदते समय सही सामग्री का चुनाव करना है। तो सामान्य नारियल की आकृति में तीन छिद्र दिखाई देती हैं। ध्यान से सुनिए, जो सामान्य नारियल होता है इसके आकृति में तीन छेद बने होते, तीन छिद्र होते हैं, जिनके दो आंख व एक मुख कहा जाता है। और दोस्तों जो मैं एकाक्षी नारियल बता रहा हूं, जो कि आप नारियल नॉर्मल लेते तो इसमें तीन खड़ी रेखाएं होती हैं, किंतु एकाक्षी नारियल में केवल दो छिद्र होते हैं। एक छिद्र को मुंह कहा जाता है और एक छिद्र को आंख कहा जाता है। इसके पहचान बता रहा हूं। और एकाक्षी नारियल में केवल दो रेखाएं होती हैं। जो नारियल, जो नॉर्मल नारियल होती है उसमें तीन छिद्र होते हैं, तीन रेखा बनती हैं। एकाक्षी नारियल में दो छिद्र होते हैं और दो रेखा बनी होती हैं। तो यही है एकाक्षी नारियल की पहचान। कई जगह पर कई केस में यह भी देखा जाता है कि एकाक्षी नारियल में एक ही छिद्र होते हैं और एक ही धारी होती है, लेकिन अधिकतर जो एकाक्षी नारियल मिलते हैं उसमें दो छिद्र होते हैं व दो आंख होते हैं, तो इसे एकाक्षी नारियल कहा जाता है।
तो दोस्तों आज की यह जानकारी कैसा लगे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और एकाक्षी नारियल को जब भी आप स्थापित करना चाहते हैं तो आप इसे शुभ मुहूर्त में अपने घर में हमारे द्वारा मंगाते हैं या फिर स्थापित करना चाहते हैं तो शुभ दिन कहे गए हैं स्थापित करने के लिए। प्रथम शुभ दिन है वह दोस्तों पूर्णिमा के दिन, द्वितीय शुभ दिन कहे जाते हैं दोस्तों वह है एकादशी के दिन, और तृतीय शुभ दिन कहे जाते हैं दोस्तों वह जैसे कि होली है या फिर आप चाहें तो आप जो है अमावस्या के दिन स्थापित कर सकते हैं। लेकिन इसे घर में स्थापित करते हैं तो इसे लाल कलर के कपड़े के ऊपर में स्थापित करें और एक लकड़ी का बजट में स्थापित करें। लकड़ी का बजट नहीं है, मंदिर है तो आप लाल कपड़े बिछा करके भी आप इसे स्थापित कर सकते हैं। इसका हंड्रेड परसेंट प्रभाव आपको घर में देखने को मिलेंगे। ये पूरे घर में ऊर्जा का संचार कर देगा, आपके घर के वास्तु को मजबूत कर देगा और आपके घर में स्थायी रूप से सुख, शांति, वैभव, समृद्धि सभी प्रकार के भौतिक सुखों की प्राप्ति होगा। तो आशा करता हूँ कि हमारे वीडियो के माध्यम से एकाक्षी नारियल के संबंध में जो जानकारी बताई गई है, ये जानकारी से आपका भला जरूर होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर करना और ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करना। दोस्तों आज की जानकारी पर समाप्त करते हैं। हम जल्द जुड़ते हैं आप सभी से किसी नए और एक अच्छे जानकारी के साथ। आज के लिए बस इतना ही जानकारी। धन्यवाद, नमस्कार।